बूर्णिंग स्टुडेंट्स, वेल्कम इन्टी क्लास पैप, इस इस और इंग्लिश बूप, रैंगो इंग्लिश बीडर्स ओके जिल्टन, हमारे पुछले वीडियो में हमने Capital Letters A to Z तक पढ़ा था, आज हम Small Letters A to Z के बारे में पढ़ेंगे, यह देखे बच्चों, आपके बुक के अंदर ही लिखा हुआ है, एक से लेके Z तक Small Letters ओके बच्चों, फर्स्ट आपको इससे रीड करना है, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X X, Y, N, Z, ओके बच्चों, आपको इस परकार से रीड करना है, Once again, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, N, Z ओके बच्चों, यह Small Letters दें, यह देखे बच्चों, आपको अपनी English की Notebook में, इस तरीके से आपको A से लेके Z तक Small Letters लिखने हैं, First आप क्या करेंगे, सबसे ओपर date डालेंगे, date डालने के बाद में heading डालेंगे, Small Letters A to Z, इसके बाद में आप अपनी English की Notebook में इस तरीके से लिखेंगे, इदेखे बच्चों A से लेके Z तक आपको इस स्क्वे में लिखना हैं, लिखते टाइम आप बच्चों एक बाद का ध्यान रखेंगे कि जो भी आप Small Letters लिख रहे हैं वह लाइन में लिखेंगे, बच्चों इदे के Capital Letters सारे Three Line में थे लेकिन अभी यह Small Letters है दो, कुछ Letters Two Line में हैं, कुछ Letters Three Line में हैं, बच्चों लाइन का ध्यान रखते हुए आप लिखेंगे, और लिखने के बाद आपको और पैक्टिस भी करनी हैं, आप उसको बोल बोल कर याप भी करेंगे, बच्चों जैसा कि मैंने आपको बोल के बताया, इस इवे में आप बोलेंगे, यह आपका आज का इंगलिश का हवार आपके बच्चों, हमाने आज की वीडियो में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए बाई बाई